देश इस वक्त खतरनाक महामारी कोरोना से जूझ रहा है। कोरोना के प्रकोप के बीच एक और मुसीबत टिड्डी दल के रूप में देश के सामने आकर खड़ी हो गई। इस समस्या को काबू में करने की कोशिश ही की जा रही है कि अब एक और वायरस है जो भारत में पैर पसार रहा है। इस बीमारी का नाम है बनाना कोविड। हालांकि इस बीमारी से इंसानों को कोई खतरा नहीं है। ऐसे में अब आप सोच रहे होंगे कि फिर ये कैसी बीमारी है, तो इसका जवाब है कि बनाना कोविड से इंसानों को नहीं बल्कि फसलों को नुकसान पहुंचता है। बनाना कोविड एक तरह का फंगस है जिसका वैज्ञानिक नाम fusarium wilt TR4 है। ये बीमारी केले की फसल को बर्बाद कर देती है। यहाँ आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दुनिया में सबसे ज़्यादा केले का उत्पादन भारत में होता है और ऐसे में ये बीमारी भारत के लिए चिंता बढ़ाने का काम कर रही है। बनाना कोविड की शुरुआत ताइवान से हुई थी। इसके बाद ये मिडिल ईस्ट के देशों में पहुंचा और यहाँ से होते हुए अफ्रीका पहुंच गया। ये बीमारी इन जगहों से होते हुए फिर लैटिन अमेरिका देशों में पहुंच गई। विशेषज्ञों का कहना है कि बनाना कोविड का सबसे ज़्यादा असर उत्तर प्रदेश और बिहार के खेतों में देखने को मिल सकता है। आपको बता दें कि भारत में सबसे ज़्यादा केलों का उत्पादन होता है और ये वायरस केले की फसल को पूरी तरह से नष्ट कर रहा है और किसानों को इससे भारी मात्रा में नुकसान उठाना पड़ रहा है। हम पहले से ही एक बीमारी से लड़ रहे हैं और इसी बीच एक और नई बीमारी ने दस्तक देकर चिंता की लकीरों को और भी बढ़ा दिया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.